सो गाइस, जैसा कि हमने पिछले एपिसोड में देखा कि वांग वुतोंग की सेल को कंट्रोल करने के लिए अकेसिया रेड हर्ब की जरूरत थी। युआओ वांग क्यू के साथ हर्ब लेने के लिए Yin Yang eye of ice and fire के पास पहुंच गया था, पर वहां एक फायर प्लांट ने उनके ऊपर अटैक कर दिया था। फिर अब हम फायर गर्ल को देखते हैं, वो अपने फायर पावर से युआओ और वांग क्यू पर अटैक कर देती है, जिसकी वजह से आइस पिघलने लगती है और वांग क्यू दूर हो जाती है। वांग क्यू कहती है कि फायर गर्ल यांग पोर्ट का यूज करके अपनी पावर बढ़ा रही थी, जिसकी वजह से हम उसका कुछ भी नहीं बिगाड़ सकते। युआओ कहता है कि अगर वो यांग पोर्ट का यूज कर रही है तो मैं भी यिंग पोर्ट का यूज करूंगा। ये कहकर वो बेबी इम्प्रेस की तरफ इशारा करता है। बेबी इम्प्रेस बिना वक्त गवाए यिंग पोर्ट में जाकर तैरने लगती है, जिससे पोर्ट में आइस जमने लगती है। बेबी इम्प्रेस उस आइस की मदद से अपनी पावर बढ़ाने लगती है, जिससे फायर गर्ल को बहुत गुस्सा आता है और वो बेबी इम्प्रेस पर अटैक करने के लिए जाती है। लेकिन उससे पहले बेबी इम्प्रेस स्नो इम्प्रेस में ट्रांसफॉर्म हो जाती है और गुस्से से फायर गर्ल को देखती है। स्नो इम्प्रेस के देखने मात्र से ही फायर गर्ल आइस में फ्रीज हो जाती है और कुछ नहीं कर पाती। स्नो इम्प्रेस कहती है कि यहाँ की एलिमेंटल पावर काफी स्ट्रॉन्ग है और आखिरकार मुझे पहले वाली फीलिंग आ रही है। ये कहकर वो अपनी बॉडी से स्ट्रॉन्ग कोल्ड ऑरा रिलीज करती है, जिसकी वजह से फायर प्लांट को ठंड लगने लगती है। स्नो इम्प्रेस को देखकर वांग क्यू हैरान हो जाती है और उसे स्नो इम्प्रेस के बारे में पता चल जाता है। वो सोचती है कि क्या स्नो इम्प्रेस की ट्रू फॉर्म है, ये सच में बहुत ही ज्यादा स्ट्रॉन्ग है। युवा स्नो इम्प्रेस को फाइट खत्म करने के लिए कहता है। स्नो इम्प्रेस अपने स्नो टोर्नेडो की मदद से फायर गर्ल को डिस्ट्रॉय कर देती है और फायर प्लांट से कहती है कि अभी तुम काफी घमंड दिखा रही थी, पर अब तुम्हें देखकर ऐसा लग रहा है कि जैसे तुम डर गई हो। यह कहकर फायर प्लांट पर अटैक करने लगती है, जिससे फायर प्लांट बहुत ही ज्यादा डर जाती है और अपना सर नीचे करके आंखें बंद कर लेती है। युवा स्नो इम्प्रेस से फायर प्लांट को मारने से मना कर देता है, इसीलिए स्नो इम्प्रेस उसे नहीं मारती। वो कहती है कि इस बार मैं तुम्हें छोड़ रही हूँ, लेकिन अगर तुमने दोबारा घमंड दिखाने की हिम्मत की तो मैं तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ूंगी। युवा स्नो इम्प्रेस से पूछता है कि क्या तुम्हें सारी चीजें याद आ गई है। स्नो इम्प्रेस इसका कोई जवाब नहीं देती और दोबारा से बेबी इम्प्रेस में ट्रांसफॉर्म हो जाती है। बेबी इम्प्रेस को कुछ भी याद नहीं रहता और वो बहुत ही ज्यादा थक गई थी, इसीलिए युवाओं की बॉडी में चली जाती है। फायर प्लांट युवाओं से कहती है कि तुम्हें खुश होना चाहिए क्योंकि तुमने मेरा टेस्ट पास कर लिया है, अब तुम फॉरबिडन लैंड में जाकर कोई भी हर्ब ले सकते हो। तभी एक फ्लावर एक्टिवेट हो जाता है जो कहती है कि मैं बहुत वक्त से किसी का इंतजार कर रही थी जो इस टेस्ट को पास कर सके और आखिरकार तुम यहाँ आ ही गए। उस शख्स यानी टेंग सेन ने मुझे एथर्नल फेरी फ्लावर कहकर बुलाया था, पर तुम मुझे यू यू कहकर बुला सकते हो। अब मुझे बताओ कि तुम यहाँ किस लिए आए हो। युवा उसे अपने बारे में बताकर कहता है कि मुझे अपने पार्टनर को बचाने के लिए अकेसिया रेड हब की जरूरत है, क्या तुम मुझे बता सकती हो कि मुझे वो हब कहाँ मिलेगी। यू कहती है कि मैं अकेसिया रेड हब के बारे में जानती हूँ और तुम्हें यहाँ लेकर जा सकती हूँ, पर तुम्हें एक टास्क पूरा करना होगा। अकेसिया रेड हर्ब को सिर्फ सच्चे प्यार की मदद से ही लिया जा सकता है। अगर तुम इस हर्ब को खाकर अकेसिया रेड हर्ब को लेने के लिए जाओगे तो मैं तुम्हारा टेस्ट ले सकूंगी और मुझे पता चल जाएगा कि तुम रेड हर्ब लेने के लायक हो या नहीं। ये कहकर युवाओं को एक हर्ब देती है। युवाओं बिना कुछ सोचे समझे जल्दी से उस हर्ब को निकल जाता है, जिससे वांग क्यू हैरान हो जाती है। वो कहती है कि आखिरकार ये सब क्या कर रहे हो, कम से कम तुम्हें एक बार हर्ब को चेक करना चाहिए था। युवाओं कहता है कि वांग डोंग की हालत बिगड़ती जा रही है, हमारे पास इन सब चीजों का वक्त नहीं है और तुम्हें फिक्र करने की जरूरत नहीं है, मुझे कुछ नहीं होगा। अचानक युवाओं को चक्कर आने लगते हैं और उसकी आंखों में दर्द होने लगता है। इससे वांग क्यू घबरा जाती है और उसे यूयू पर बहुत गुस्सा आता है। वो कहती है कि इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है कि तुम एक डिवाइन हर्ब हो, अगर तुमने युवाओं को चोट पहुंचाने की कोशिश की तो मैं तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ूंगी। युवाओं कहता है कि तुम्हें गुस्सा करने की जरूरत नहीं है, यह हर्ब मुझे नुकसान नहीं पहुंचा रही बल्कि इसकी वजह से मेरी पावर बढ़ रही है। उस हर्ब की वजह से युवाओं की वेंस में एनर्जी का फ्लो बढ़ जाता है और सारी एनर्जी उसकी स्पिरिचुअल आई में चली जाती है, जिसकी वजह से उसकी स्पिरिचुअल आई दूसरी बार जाग जाती है और उसकी पावर भी बढ़ जाती है। वांग क्यू पूछती है कि क्या तुम्हारी जन्मजात मार्शल सोल दूसरी बार जागी है? युवाओं कहता है कि मुझे इसके बारे में कुछ नहीं पता, पर अब मेरी पर्पल डीमन आई में 4 रियल्म है, जिसमें माइक्रोस्कोपिक, मिनट वेस्ट और बाउंडलेस है और अब मेरी purple demon eye boundless realm में पहुंच चुकी है। अब मुझे किसी इल्यूजन से डरने की जरूरत नहीं है, मैं आसानी से इल्यूजन का पता लगा सकता हूँ। यूयू युवाओं को जुआन तियानबा लुओ नाम की बुक देती है। बुक पढ़ते हुए युवाओं कहता है कि मैं टेंग सेक्ट का फाउंडर टेंग सेंग हूँ। ये बुक टेंग सेंग के ट्रेजर रिकॉर्ड की मेडिसिन और पॉइजन का एक चैप्टर है। मेडिसिन और पॉइजन लोगों को बचाने और मारने के लिए यूज किया जाता है, मगर मुझे उम्मीद है कि तुम इन चीजों का सही यूज करोगे। अकेसिया रेड हर्ब सिर्फ लवर्स के लिए होती है, क्योंकि वो खास फ्लावर अपने मास्टर को खुद चूज करता है। हजारों साल पहले मेरी वाइफ ने मुझे बचाने के लिए अपनी लाइफ सेक्रीफाइस कर दी थी। किस्मत से अकेसिया रेड हर्ब की वजह से उसकी सोल का एक हिस्सा बच गया और वह फिर से जिंदा हो सकी। हमारे डिवाइन रियल्म में जाने से पहले हमने अकेसिया रेड हर्ब को दोबारा से yin yang eye of ice and fire के पास लगा दिया। ये सब पढ़कर युवा यूयू से अकेसिया रेड हर्ब के बारे में पूछता है। यूयू उन्हें अकेसिया रेड हर्ब के पास लेकर जाती है। युवा अकेसिया रेड हर्ब के पास चला जाता है। मेडिसिन बुक में लिखा था कि अकेसिया रेड हर्ब को लेते हुए तुम्हें अपने पार्टनर के बारे में सोचना होगा और फ्लावर के ऊपर अपना ब्लड डालना है। युवा वांग वुतोंग के बारे में सोचकर अकेसिया रेड हर्ब के ऊपर ब्लड डालता है, पर इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। फायर प्लांट कहती है कि स्टीम यिंग पॉन्ड के वाटर की वजह से तुम्हारे हार्ट का ब्लड फ्रीज हो गया है और बिना हार्ट के ब्लड के तुम अकेसिया रेड हर्ब को नहीं ले सकते। ये बात सुनकर युवा अपने हाथ की वेंस को बाइट करके बहुत सारा खून फ्लावर के ऊपर डालता है, पर इससे भी कोई फर्क नहीं पड़ता। युवा यांग फायर पॉन्ड की तरफ देखने लगता है। यूयू कहती है कि यांग फायर पॉन्ड बहुत ही ज्यादा गर्म होता है, अगर तुमने उसे टच करने की गलती भी की तो तुम मरते दम तक जलते रहोगे और तुम्हारी मौत बहुत ही ज्यादा दर्दनाक होगी। वांग क्यू युवाओं से कहती है कि ऐसा बेवकूफी करना बंद करो, तुम ऐसा करने के बारे में सोच भी नहीं सकते। मुझे यकीन है कि हम दूसरा कोई रास्ता ढूंढ लेंगे। युवाओं उसकी बात पर ध्यान नहीं देता और यांग फायर पॉन्ड का वाटर अपने हाथ में ले लेता है, जिससे उसे बहुत तकलीफ होती है। उसके हाथ जल जाते हैं और खून निकलने लगता है, मगर फिर भी युवाओं उस वाटर को पी जाता है, जिसकी वजह से उसका गला बुरी तरह से जल जाता है और युवाओं अकेसिया रेड फ्लावर पर खून की उल्टी करने लगता है, जिसकी वजह से वो युवाओं को अपना मास्टर मान लेता है और युवाओं उसे अपने हाथ में पकड़ लेता है। वो वांग वुतोंग को याद करके खुश होने लगता है, पर फायर वाटर की वजह से उसकी हालत खराब हो जाती है और वो बेहोश होकर नीचे गिर जाता है। वांग वुतोंग सी गॉड पवेलियन में बेहोश पड़ी थी, पर उसे युवाओं की हालत के बारे में पता चल जाता है और उसकी आंखों से आंसू आने लगते हैं, मगर वो बेहोश पड़ी हुई थी, जिस वजह से वो कुछ भी नहीं कर पाती। वांग किंग युवाओं के पास जाकर उसे संभालती है और पूछती है कि क्या तुम्हारे लिए दूसरे को बचाने के लिए अपनी लाइफ सेक्रीफाइस करना इतना आसान है। युवाओं से अकेसिया रेड हब देकर वांग वुतोंग के पास जाने के लिए कहता है। उसकी हालत देखकर वांग क्यू को बहुत ही ज्यादा बुरा लगता है और वो यू से पूछती है कि क्या युवाओं मर जाएगा। यू हाँ में जवाब देती है। इससे वांग क्यू को बहुत गुस्सा आता है और अपनी बॉडी से एनर्जी रिलीज करती है। वो कहती है कि अगर युवाओं मर गया तो तुम भी जिंदा नहीं बच पाओगी, इसलिए बेहतर होगा कि तुम इसे बचाने में मेरी मदद करो। यूयू कहती है कि अगर सच कहूँ तो मेरे पास इसे बचाने का कोई रास्ता नहीं है, अब सिर्फ तुम ही इसकी जान बचा सकती हो। ये बात सुनकर वांग क्यू युवाओं को लेकर सी गॉड पवेलियन में ले जाती है। बेबे और एल्डर जुआन युवाओं को रूम में लेकर जाते हैं। एल्डर जुआंग अपनी हीलिंग पावर की मदद से युवाओं को ठीक करने की कोशिश करते हैं, पर इससे भी कोई फर्क नहीं पड़ता। वो कहते हैं कि युवाओं के इंटरनल और एक्सटर्नल ऑर्गन्स पूरी तरह से डैमेज हो गए हैं। मुझे लगता है कि अगर वांग क्यू युवाओं के पास नहीं होती तो वो जिंदा नहीं बच पाता। इस वक्त युवाओं खतरे से बाहर है, पर इसने बहुत सारी एलिमेंटल पावर को एजो किया है, जिसकी वजह से मैं इसे ठीक करने के लिए इसकी बॉडी में सोल पावर इंजेक्ट नहीं कर सकता। अब हम बस एक ही उम्मीद लगा सकते हैं कि युवाओं की हीलिंग पावर ही इसकी बॉडी को ठीक करे। ये कहकर एल्डर जुआंग अकेसिया रेड हब लेकर वांग वुतोंग के रूम में चले जाते हैं और उसे अकेसिया रेड फ्लावर एजो करवा देते हैं, जिसकी वजह से वांग वुतोंग की हालत सुधर जाती है और उसे होश आ जाता है। होश आते वो युवाओं के बारे में पूछती है और दौड़कर उसके रूम में जाती है। युवाओं की हालत देखकर वांग वुतोंग के होश उड़ जाते हैं और उसे बहुत ही ज्यादा बुरा लगता है। वो युवाओं के पास बैठकर जोर जोर से रोने लगती है। बेबे वांग वुतोंग से कहता है कि वांग क्यू की वजह से युवाओं की जान बची है। वांग वुतोंग वांग क्यू को thanks कहती है, जिसे वांग क्यू हैरान हो जाती है, क्योंकि वांग वुतोंग हमेशा उसे गुस्से से देखती थी और उसे नफरत करती थी, पर आज सिर्फ युवाओं को बचाने के लिए उसने सारी नफरत को बुलाकर उसे thanks कहा। वांग वुतोंग कहती है कि आप सब यहाँ से जा सकते हैं, अब मैं युवाओं का ध्यान रखूंगी। ये बात सुनकर सब लोग उन्हें अकेला छोड़कर वहाँ से चले जाते हैं। वांग वुतोंग युवाओं से कहती है कि आज से मैं तुम्हारी वाइफ हूँ, भले ही कुछ भी हो जाए पर मैं पूरी जिंदगी तुम्हारा ख्याल रखूंगी।
अगर तुम मर जाते हो तो मैं भी जिंदा नहीं रहूंगी। यह कहकर उसे अपने पास्ट की याद आती है जब वो पहली बार युवाओं से मिली थी और वो दोनों धीरे धीरे दोस्त बने थे। दिन गुजरते जाते हैं पर युवाओं की हालत में कोई सुधार नहीं आता और वो बेहोश पड़ा रहता है, मगर फिर भी वांग वुतोंग उसे अकेला छोड़कर नहीं जाती और उसे बातें करती रहती है। वो अपने मुंह में पानी लेकर युवाओं को पिलाती है और बहुत ही अच्छी तरह से उसका ख्याल रखती है। उसे युवाओं की बात याद आती है। उसने कहा था कि मैं हमेशा से बेवकूफ था और कभी भी तुम्हें पहचान नहीं पाया, जबकि हम हमेशा साथ रहते थे, पर अब मैंने फैसला कर लिया है कि मैं तुम्हारे बारे में अपना फैसला कभी भी नहीं बदलूंगा और हमेशा तुम्हारे साथ रहूंगा, भले ही मुझे अपनी जान क्यों ना गंवानी पड़े, पर मैं तुम्हें प्रोटेक्ट करूंगा। ये सब बातें याद करके वांग वुतोंग को बहुत अच्छा लगता है और युवाओं को देखते हुए उसके पास हो जाती है। इसी के साथ ये एपिसोड यहीं पर खत्म हो जाता है।
गाइस अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.